नमस्कार दोस्तों, अगर आप बैंक से लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अथवा अप्लाई किया हुआ है और आप चाहते हैं कि बैंक आपको बिना आनाकानी के लोन इशू कर दे, तो आपको अपना cibil score समझना बेहद ज़रूरी हो जाता है। फिर चाहे आप छोटे अमाउंट के लिए लोन अप्लाई कर रहे हो या बड़े अमाउंट के लिए, बैंक जब तक आपका cibil score चेक नहीं कर लेता है तब तक वो आपको कोई भी लोन इशू नहीं करता है। cibil score ही एक ऐसा क्राइटेरिया है जो बैंक आपको लोन देते समय चेक करते हैं और आपका cibil score ये तय करता है कि आपको लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो जब cibil score इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आपको अपना cibil score समझ लेना चाहिए कि आपका cibil score क्या है और इसका प्रभाव आपके लोन पे कैसे पड़ता है। आप cibil score कहाँ से चेक कर सकते हैं और जो cibil score की रिपोर्ट आती है उसको पढ़ते कैसे हैं, समझते कैसे हैं और आप cibil score को कैसे सुधार सकते हैं। दरअसल बैंकों ने cibil score का मानक तय किया हुआ है कि इस थ्रेशोल्ड वैल्यू के ऊपर अगर आपका cibil score है तो ही लोन आपको इशू करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका cibil score 750 के ऊपर है तो बैंक आपको कंपेरेटिवली लो इंटरेस्ट रेट पे लोन इशू कर देंगे। अगर आपका cibil score 750 से कम है तो बैंक आपको लोन देने में आनाकानी करेंगे। चलिए आपको मैं लेके चलता हूं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे, जहां मैं आपको बताऊंगा कि cibil score आप कैसे देख सकते हैं, आप रिपोर्ट डाउनलोड कैसे कर सकते हैं और रिपोर्ट को पढ़ते कैसे हैं, और अगर आपका cibil score ख़राब है तो उसको कैसे ठीक करेंगे। तो बिना देर किए आपको लेके चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे।
आपको cibil score जानने के लिए आपको सबसे पहले अपना गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है cibil score. तो यहाँ पे जो आपको इंटरफेस दिखेगा उसमें आपको यह साइट दिखेगी www.cibil.com। ये cibil की ही साइट है, free CIBIL score and report, इस पे आपको क्लिक करना है। तो ये इंटरफेस आपको कुछ ऐसा दिखेगा, get your free CIBIL score instantly. तो गेट your free CIBIL score यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर भी आपको देखो मैसेज लिखा हुआ आ रहा है, bank checks your CIBIL score before approving your loan, get your free CIBIL score and report now. तो सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अगर आप पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है, यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस देना है, पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है, अपना फर्स्ट नेम लिखना है, लास्ट नेम लिखना है और आपको आईडी अपना बताना है। आईडी यहाँ पे आपको आईडी कार्ड नंबर देना है। इतने सारे आईडी कार्ड के ऑप्शन है, इसमें से आपको चूज कर लेना है जो भी आप देना चाहें। अगर आप पैन कार्ड का नंबर देते हैं, यहाँ पे income tax ID number PAN तो ज्यादा प्रेफरेबल है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है, पिन कोड लिखना है आपके एड्रेस का और अपना मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपने जो नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी डाल के इसको ऑथेंटिकेट करना है, आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। क्योंकि मैंने ऑलरेडी अकाउंट क्रिएट कर रखा है तो इसलिए मैं ये नहीं करूंगा। उसके बाद वेरीफाई और आइडेंटिटी, जैसे ही आप इसको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करेंगे ये इस पे मूव हो जाएगा। वेरीफाई और आइडेंटिटी, जो आपका ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे और आपका लॉगिन क्रिएट हो जाएगा। मैंने लॉगिन ऑलरेडी क्रिएट कर रखा था इसलिए मैं फ्रेश लॉगिन नहीं बनाऊंगा। मैं नीचे विंडो को स्क्रॉल करूंगा, यहाँ से get your free CIBIL score, इस पर क्लिक करके अपना लॉगिन करूंगा। लॉगिन होने के बाद आपको पूरा रिपोर्ट पांच सेक्शन में दिखेगा। पहला personal information, contact information, employment information, account information, inquiry information. तो अभी हम लोग पर्सनल इंफॉर्मेशन के सेक्शन में हैं, जहां पे आपको ऊपर हेडिंग में दिख रहा है your CIBIL score is 776। इस रिपोर्ट को अगर आप प्रिंट करना चाहें तो आप प्रिंट भी कर सकते हैं। ये पूरा रिपोर्ट आप प्रिंट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे पर्सनल इंफॉर्मेशन में आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका पैन कार्ड, ये पूरा इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ जाता है। दूसरे सेक्शन में अगर चले, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन में यहाँ पे एड्रेस दिखाएगा। अगर आपने एड्रेस चेंज किए हैं तो उसका पूरा विवरण यहाँ पे रहेगा। आपके मोबाइल नंबर भी दिखेंगे यहाँ पे, आपकी ईमेल आईडी भी दिखेगा। उसके बाद आता है एम्प्लॉयमेंट इंफॉर्मेशन में कि आपका अकाउंट टाइप कैसा है, आपका से इनकम कितना है, आपका ग्रॉस इनकम कितना है, वो सारा आपको दिखेगा। फिर आता है अकाउंट इंफॉर्मेशन। अकाउंट इंफॉर्मेशन से मतलब है कि आपने अब तक कोई क्रेडिट कार्ड ले रखा है, कोई लोन ले रखा है, तो वो सारा इंफॉर्मेशन आपका यहाँ पे दिखाया जाएगा। और ये इंफॉर्मेशन आपकी थ्रू आउट दिखेगी, ऐसा नहीं है कि पिछले एक साल की दिख रही है, दो साल की दिख रही है, जब से आपने लिया है तब से दिखेगी। इसके बाद आपका इंक्वायरी इंफॉर्मेशन है। इंक्वायरी इंफॉर्मेशन का मतलब है कि जब भी आप कभी क्रेडिट कार्ड अथवा लोन के लिए इंक्वायरी करते हैं बैंक में, वो इंफॉर्मेशन आपकी CIBIL में दर्ज हो जाती है। तो आप यहाँ देख रहे होंगे कि 2005 से इंफॉर्मेशन यहाँ पे रिकॉर्डेड है कि 2005 में एसबीआई कार्ड के लिए इंक्वायरी की हुई है, 2022 फरवरी में भी एसबीआई कार्ड के लिए इंक्वायरी की हुई है। यहाँ पे ओवरऑल जो CIBIL Score दिख रहा है वो 776 दिख रहा है। जब आप रिपोर्ट को डाउनलोड करते हैं तब इसमें आपका पूरा डिटेल इंफॉर्मेशन दिखता है कि आपने लोन कब ओपन किया, लोन कब क्लोज किया, कितनी ईएमआई आपने टाइम पे भरी, कितनी डिले फील करी, वो सारा इंफॉर्मेशन आपका यहाँ पे दिख जाता है। यहाँ पे आपकी जो इंफॉर्मेशन दिखाई जाती है वो आपके लोन संबंधित होती है और आपके क्रेडिट कार्ड संबंधित होती है। तो जैसे मान लेते हैं कि ये एक आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है, इसका ये नंबर है। यहाँ पे आपका पूरा अकाउंट का डिटेल बताया जाता है, जैसे क्रेडिट लिमिट कितनी है, हाई क्रेडिट क्या है, करंट बैलेंस क्या है, कैश लिमिट क्या है, हर एक इंफॉर्मेशन यहाँ पे शेयर की जाती है। आपके बैंकर जो है वो हर एक इंफॉर्मेशन CIBIL के साथ में शेयर करते हैं, जिससे कि आपका डेटाबेस तैयार हो सके। इस डेटाबेस को तैयार करने का बेसिकली एक ही रीजन होता है कि आपका क्रेडिट हिस्ट्री तैयार हो सके, आपकी क्रेडिट रिपोर्ट तैयार हो सके। जब भी आप बैंक से लोन लेते हैं या क्रेडिट कार्ड से खर्च करते हैं तो आप उसका रीपेमेंट कैसे करते हैं, कोई डिले है या ऑन टाइम पे करते हैं, तो ये सारा इंफॉर्मेशन CIBIL मेंटेन करता है। जब भी आप बैंक जाएंगे, चाहे क्रेडिट कार्ड लेने अथवा लोन लेने, बैंक आपका पैन कार्ड पूछेगा। पैन कार्ड के अगेंस्ट में ये सारी इंफॉर्मेशन बैंक को उपलब्ध रहती है। बैंक आपके पैन कार्ड से ही आपका पूरा हिस्ट्री कार्ड निकाल लेते हैं कि आपने कितने लोन लिए हैं, उनको कितने का रीपेमेंट किया है, पूरा किया है कि नहीं किया है अथवा कोई लेट किया है। तो ये सारा इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। इस रिपोर्ट को आप डाउनलोड करके रख सकते हैं।
अभी जो मैंने आपको स्टेप्स बताए इनको फॉलो करके आप अपनी CIBIL Score जनरेट कर सकते हैं। आपका CIBIL Score, जिसको हम credit score बोलते हैं, वो महज एक नंबर नहीं है। ये आपके बिहेवियर पैटर्न को दिखाता है कि जब भी आप बैंक से लोन लेते हैं तो आपका रीपेमेंट पैटर्न क्या है, आप ऑन टाइम पे करते हैं अथवा डिले पे करते हैं। आपका CIBIL Score अगर कम है तो आप कुछ बेसिक स्टेप्स फॉलो करके इसको बढ़ा सकते हैं, जैसे ऑन टाइम पेमेंट करके। मान लीजिए आपके ऊपर कोई बैंक के ड्यूज आ रहे हैं, चाहे वो लोन के हों अथवा क्रेडिट कार्ड के हों, तो उनको आप टाइमली पेमेंट करें। इसमें अगर कोई देरी होती है तो बैंक आपके ऊपर पेनाल्टी तो लगाता ही लगाता है, साथ में आपका CIBIL Score भी खराब करता है। तो आपको अपने सारे ड्यूज टाइमली पे करना चाहिए बैंक को। इनकेस अगर आप ईएमआई पे करने में असमर्थ हैं और पे टाइमली पे नहीं कर पा रहे हैं तो आपको अपने बैंकर से बात करनी चाहिए और उसको रीशेड्यूल करवाना चाहिए, जिससे कि आपके CIBIL Score पे इंपैक्ट ना आए। दूसरा पॉइंट है कि आपकी जो क्रेडिट रिपोर्ट है, जो CIBIL रिपोर्ट है, उसको टाइमली जांच करते रहें। कई बार ऐसा देखा गया है कि आप टाइमली पेमेंट कर देते हैं अपने लोन की ईएमआई को, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन पेंडिंग रह जाता है, इसकी वजह से वो ओपन शो होता रहता है और आपका CIBIL Score इससे ख़राब हो सकता है। तो आप टाइमली अपना CIBIL Score चेक करते रहें। अगर आपको उसमें कोई गलती दिखे तो आप अपने बैंक से बात करें और उसको क्लोज कराएं, जिससे आपका CIBIL Score ऑटोमेटिकली इंप्रूव होगा। थर्ड पॉइंट आता है, आपको जॉइंट अकाउंट या लोन गारंटर होने से बचना चाहिए, क्योंकि जिसने लोन लिया है अगर वो पार्टी कोई डिफॉल्ट करती है तो उसका इंपैक्ट आपके ऊपर आता है और आपका CIBIL Score खराब होता है उससे। फोर्थ पॉइंट है कि एक समय कई सारे लोन ना लें। कई बार ये देखा गया है कि हम छोटे-छोटे अमाउंट के कई सारे लोन ले लेते हैं। ये एक निगेटिव इंपैक्ट डालता है आपके CIBIL Score पे कि number of active loan account आपके पर कितने चल रहे हैं, जिससे आपका CIBIL Score डाउन होता है। अगर इनकेस अगर आपको जरूरत है तो आप एक बड़ा अमाउंट का एक लोन ले सकते हैं और उसको टाइमली पे कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका CIBIL Score खराब नहीं होगा। तो आप कई सारे लोन लेने से बचें। फिफ्थ पॉइंट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप एक क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्रेडिट कार्ड का जो औसत खर्चा मंथली आता है वो क्रेडिट लिमिट की 30% से अधिक नहीं होना चाहिए। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है जिसकी लिमिट 1 लाख रुपए है, तो आपका जो औसत मंथली खर्चा है वो 30,000 रुपए से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका खर्चा 30% से एक्सीड हो रहा है तो आप अपने बैंक से अपने कार्ड की लिमिट बढ़ाने के लिए कहें, लेकिन आप सुनिश्चित करें कि आपका जो औसत खर्चा है वो 30% से एक्सीड नहीं हो। तो इससे क्या होगा कि आपका जो credit score है वो पॉजिटिव साइन में जाएगा और स्लोली स्लोली इंप्रूव होगा। credit score सुधरने में चार से तेरह महीने के बीच का समय लग सकता है। अगर आप हमारे बताए हुए स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आप पाएंगे कि आपका credit score ग्रेजुअली इंप्रूव होने लगा है। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल पे लाते रहते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। थैंक यू, जय हिंद।